प्यारे बच्चों, आप ये चाहते हैं कि भारतवर्ष एक विश्व का शक्तिशाली राष्ट्र बने, ऐसी आपकी इच्छा है? आप चाहते हैं इसको बनाना? तो ये भारत का शक्तिशाली राष्ट्र किसी की दया से नहीं बनेगा, किसी की कृपा से नहीं बनेगा, किसी की सहयोग से नहीं बनेगा। यह भारत राष्ट्र आपके पराक्रम, आपके पुरुषार्थ और आपके विवेक से शक्तिशाली बनेगा। कैसे बनेगा? आपके पराक्रम, आपके विवेक और आपके पुरुषार्थ से। बोलो, आप अपने आप को मजबूत बनाएंगे, शक्तिशाली बनाएंगे? और जब आप शक्तिशाली होंगे तो यह राष्ट्र शक्तिशाली होगा। तो आप आज नोट कर लो, शक्तिशाली राष्ट्र के लिए चार चीज की आवश्यकता है। नंबर वन, पॉलिटिक्स। आपकी देश की नीतियां, आपकी पॉलिसी जितनी सशक्त और सक्षम होगी, उतना ही बड़ा राष्ट्र का आधारशिला रखा जाएगा। तो आपको ये सोचना है कि पाँच वर्ष में हमें क्या करना है, दस वर्ष का प्लान हमारा कैसा होना चाहिए, पच्चीस वर्ष का डिजाइन हमारा क्या होना चाहिए और पचास वर्ष में हमें कहाँ जाना है और क्या करना है। तो आज से अपने लाइफ का फिफ्टी इयर्स का प्लान बनाइए कि हमें आने वाले पाँच वर्ष में क्या करना है, पढ़ाई करके हमें कहाँ जाना है, क्या एजुकेशन हासिल करना है, दस वर्ष में हमें कहाँ पहुँचना है और पच्चीस वर्ष तक हमें क्या करना है और पचास वर्ष तक हमारी क्या प्लान है। हमारे देश में हम देखते हैं बहुत से जो सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल लोग कहे जाते हैं, वो कहते हैं I hate politics, I don't believe politics. लेकिन हमारे देश में एक बहुत बड़े विद्वान मनीषी थे आचार्य चाणक्य, वो कहते थे सभी धर्मों का स्रोत जो है वह पॉलिटिक्स है। और गंगापुत्र भीष्म महाभारत में उपदेश देते हुए कहते हैं कि सभी संस्थाओं का जो सेंटर है, केंद्र है, वह राजधर्म अर्थात पॉलिटिक्स है।
इसी तरह से जर्मनी के एक बहुत बड़े विचारशील स्कॉलर थे ब्रूटाल ब्रेस्ट, वो कहा करते थे the worst illiterate is the political illiterate. सबसे बड़ा नासमझ व्यक्ति वह है जिसको राजनीति का समझ नहीं है। आपको ये सोचना है कि अगर आप बीमार होते हैं, आपको दवा खरीदनी है, आपको कपड़े खरीदने हैं, आपको भोजन रोटी चावल दाल लेने हैं, आपको सब्जी लेनी है, आपको कोई भी सामान लेना है, इसके कीमत का फैसला कहाँ से होता है? पॉलिटिक्स से होता है। कहाँ से होता है? आपको जो भी जीवन की आवश्यकता है उसकी हर चीज की फैसले कौन लेते हैं? पॉलिटिकल लोग लेते हैं। तो जिसको आप अपनी जिंदगी के हर फैसले पाँच बरस के लिए सौंप रहे हैं, अपने जीवन को खुशहाल बनाने के लिए जिसे पाँच बरस के लिए अपने हर फैसले सौंप रहे हैं, उसको आज हिंदुस्तान में किसके ऊपर वोट देते हैं? जाति के ऊपर, धर्म के ऊपर, क्षेत्र के ऊपर। बोलो ये चीज अच्छी है? तो हम बड़े होकर के जाति के आधार पर किसी को वोट नहीं करेंगे, हम धर्म के आधार पर वोट नहीं करेंगे, हम किसी भी चीज पर नहीं करेंगे। हम करेंगे वोट उसको जो हमारे जिंदगी का सही फैसले ले सके, जो हमारे कंट्री का सही फैसला ले सके, जो हमारे देश को आगे बढ़ाने के लिए उचित फैसले ले सके। क्योंकि हम जिसको एक अपना मत देते हैं, वोट देते हैं, उसको पाँच बरस के लिए अपनी सारी जिंदगी के हर फैसले उसे सौंप देते हैं। तो अगर आपकी पॉलिटिक्स अच्छी होगी, आपकी नीतियां अच्छी होगी, आपके लीडर अच्छे होंगे, तो ये देश आपके प्रगति की तरफ चलेगा। लीडर का मतलब ये नहीं है केवल पॉलिटिकल लीडर हो, हर फील्ड में लीडर की आवश्यकता पड़ती है। आप साइंस में जाएं तो वहाँ टेक्नोलॉजी के लीडर की आवश्यकता पड़ेगी, आप इकोनॉमी में जाएं तो वहाँ इकोनॉमिस्ट लीडर की आवश्यकता पड़ेगी। हर फील्ड में आपको लीड करना होता है। तो किसी भी राष्ट्र की उन्नति के लिए सबसे पहली आवश्यक चीज क्या है? पॉलिटिक्स। क्या चीज आवश्यक है? तो आप समझ गए कि आपकी नीतियां कैसी हैं, आपकी दुश्मन के खिलाफ कैसी नीतियां हैं, आपकी आर्थिक नीतियां कैसी हैं, आपकी समाज की सुरक्षा की नीतियां कैसी हैं। तो जैसे आप अपनी नीतियां बनाएंगे उसी तरह से देश मजबूत और सशक्त बनेगा।
दूसरी चीज है इकोनॉमी, आपकी आर्थिक संप्रभुता। हम कहे जाते हैं कि विश्व की छठवीं अर्थव्यवस्था है, लेकिन आज भी 26 करोड़ 90 लाख लोग इस देश में ऐसे हैं जो रोड पे सोते हैं, स्लम्स में रहते हैं। भारत देश के अंदर आज भी आज़ादी के बाद ये मुश्किलें हैं। जब ये देश आज़ाद हुआ था तो 34 करोड़ इस देश की पॉपुलेशन थी, उसमें 26 करोड़ लोग गरीबी रेखा से नीचे रहते थे 1947 में, और आज 125 करोड़ के आसपास पॉपुलेशन हो गई है। अभी 26 करोड़ 90 लाख आज भी गरीबी रेखा के नीचे हैं। यह हमारे लिए सबसे बड़ी चुनौती है। तो हमें इस गरीबी को दूर करने का संकल्प करना चाहिए, और ये दूर करने के लिए केवल हाथ जोड़ने से नहीं होगा, प्रेयर करने से नहीं होगा, ये चीज़ दूर होगा काम करने से, पुरुषार्थ करने से, विवेक करने से। आप भगवान पर पूरा विश्वास रखो। जब प्रार्थना करो तो समझो कोई पुरुषार्थ काम नहीं आएगा, और जब पुरुषार्थ करो तो सोचो कि कोई प्रार्थना काम नहीं आएगा। जो काम करो वो लगन से करो, मेहनत से करो। तो इसलिए आपको इस देश की गरीबी को दूर करना है। जब ये देश आज़ाद हुआ था 1947 में, तो हमारे पास 15% लोग पढ़े लिखे लोग थे, जिसको लिखना आता था, पढ़ना आता था। आज 74.04% लोगों को लिखना पढ़ना आने लगा। अभी 26%, 26% इस कंट्री में इलिटरेसी आज भी है। तो हमारा दुश्मन हमारी अशिक्षा है। एक बार महात्मा गांधी जी से पूछा गया कि भारत के लोगों को लिटरेट कैसे किया जाए, एजुकेट कैसे किया जाए, तो उन्होंने एक नारा दिया था, ईच वन टीच वन। क्या कहा था? Each one teach one. अगर एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को पढ़ाना शुरू कर दे तो अशिक्षा दूर हो जाएगी। लेकिन हमने इस गांधी जी के फार्मूले को नहीं अपनाया। आप सब लोगों से मैं पूछता हूं, आप लोग दिवाली मनाते या नहीं मनाते हैं? तो आप बर्थडे मनाते नहीं मनाते? बर्थडे मनाने पर पैसा खर्च करते हैं?
चॉकलेट, हमें कल बच्चे ने चॉकलेट दिया था, तो इससे क्या फायदा होने वाला है? मैं आप लोग को समझा दूं, हमने वेदों को भी पढ़ा है, उपनिषदों को भी पढ़ा है, रामायण महाभारत को पढ़ा है, किसी में नहीं लिखा है फटाके फोड़ना चाहिए। अगर जितना पैसा आप फटाके पे खर्च करते हैं उतना पैसा होली के कलर पे खर्च करते हैं, अगर उतना पैसा आप एजुकेशन पे खर्च करो तो आपके देश में प्रतिवर्ष एक हार्वर्ड यूनिवर्सिटी बनेगी, कैम्ब्रिज बनेगी। आपके लोग अमेरिका ब्रिटेन में पढ़ेंगे नहीं, वो लोग यहाँ आकर के पढ़ेंगे। तो अब आपसे ये सोचना होगा कि आप अपने पैसे का उपयोग करेंगे कि दुरुपयोग करेंगे। तो इकोनॉमी आपकी कैसी प्रो-, प्रोग्रेस करेगी? जब आप अच्छे काम करेंगे, अच्छी व्यवस्था करेंगे तब होगा। आप लोग सेवा करना चाहते नहीं कर-, चाहते? तो देखो, हमारे देश में एक बहुत बड़े अच्छे इंसान थे, उनका नाम था जे आर डी टाटा। क्या नाम था? उन्होंने अपने उत्तराधिकारी को बोला कि आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया और मैं चाहता हूं कि आप जो है बिजनेस के काम में अपना सहयोग दें। तो उन्होंने कहा नहीं पिताजी, सेवा करना है। तो बोले सेवा क्या होती है? बोले भूखे को भोजन देना, अ, किसी बीमार को दवा दे देना, कुछ और कपड़े दे देना। जैसे आज लोग सर्दी पड़ती है ना, ब्लैंकेट बांट करके फोटो खिंचवाते हैं। तो उन्होंने उनको दो चाटे लगाए, बोले सेवा नहीं है, ये देश को बर्बाद करने का तरीका है। बोले कैसे? बोले आज आप किसी को भोजन दोगे, कल फिर भूखा रहेगा। आज कपड़ा दोगे, फिर बाद में कपड़ा फटेगा नहीं फटेगा? आज बीमार होगा, दवाई दोगे, बाद में बीमार नहीं पड़ेगा वो। तो बोले आप एक ऐसी इंडस्ट्री लगाओ, नो प्रॉफिट नो लॉस पे चलाओ, उसका जितना इनकम हो उस पैसे के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयज, एम्प्लॉय बनाने का कोशिश करो। अगर एक फैक्ट्री में पाँच हज़ार लोग को रोजगार देते हो तो उसके पेरेंट्स, हस्बैंड वाइफ हो, उनके दो बच्चे, तो तीस हज़ार लोगों को रोज खाना दोगे, तीस हज़ार लोग को रोज कपड़ा दोगे, रोज मेडिकल फैसिलिटी दोगे। और वैसे आप दोगे, बाद में आपकी स्थिति खत्म होगी, बंद कर दोगे।
तो आपको लोगों को सक्षम बनाओ, लोगों को कमजोर मत बनाओ। तो आप जैसे पैसे वाले घर के बच्चे हैं तो आप ये नक्की करो, अपने माता पिता से जाके कहो कि एक गरीब कमजोर बच्चों को अपने यहाँ रोजगार दो, ताकि वो फिर भूई भीख नहीं मांगे, रोड पर नहीं जाए। आप जैसे खुद अपने कपड़े पहनते, इतना पैसे खर्च करते हैं, जैसे पटाखे में खर्च करते हो, वैसे आप अपने लोगों को सहयोग करो, अपने देशवासियों से प्यार करना सीखो, तभी ये देश की इकोनॉमी प्रोग्रेस करने के लिए और भी आगे कदम आप बढ़ा सकते हैं। लेकिन ये छोटी-छोटी प्रैक्टिस करोगे तो भी इस देश में बहुत बड़ी परिवर्तन आ सकता है। तो पहली चीज क्या चाहिए? पॉलिटिक्स, आपके देश की नीतियां अच्छी हों। दूसरा इकोनॉमी, आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो। और तीसरा है सुरक्षा, आपकी देश की सिक्योरिटी अच्छी होनी चाहिए। अब देखिए, सुरक्षा के लिए केवल सुरक्षा करना पुलिस का काम नहीं है, आर्मी का काम नहीं है, देश के प्रत्येक सिटीजन का काम है सुरक्षा करना। अभी देखिए, कारगिल का जब वार हुआ था, पाकिस्तान से घुसपैठी आ गए थे, तो एक भी हमारी इंटेलिजेंस ने खबर नहीं दिया कि पाकिस्तान के घुसपैठी हमारे देश में घुस गए। वो खबर किसने दिया था? घेटा चारने वाले, भेड़ चराने वाले आदमी ने बताया था। अगर उसने ये खबर नहीं दी होती तो बहुत से मुश्किल और हो जाते। तो देश के हर नागरिक का, प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है कि जहां भी लगता है देश को प्रॉब्लम है, उसकी सुरक्षा करना उसकी जिम्मेदारी है। और चौथी चीज है स्पिरिचुअलिटी, आध्यात्मिकता। जो आपके इथिक्स हैं, वैल्यूज हैं, मॉरल हैं, आप गलत काम कभी नहीं करेंगे, कानून को कभी नहीं तोड़ेंगे। तो ये इससे इस चार तरीके से राष्ट्र एक सशक्त और मजबूत राष्ट्र बनेगा। आप लोग जाते रोड पर हेलमेट नहीं लगाते, रेड लाइट है तो जल्दी जाने की कोशिश करते, करते नहीं करते? अब ऐसा काम करेंगे तो आपके अंदर ये पेशेंस, धैर्य होना चाहिए। और जिसके अंदर पेशेंस नहीं होता, धैर्य नहीं होता, वह धर्मात्मा नहीं होता। धार्मिक व्यक्ति के लाइफ का पहला जो प्रिंसिपल है वो पेशेंस है, धैर्य है। तो आपके अंदर स्पिरिचुअलिटी, एथिक्स और वैल्यूज आने चाहिए। प्यारे बच्चों, कहते हैं कि मिलने के समान कोई खुशी नहीं होती और बिछुड़ने के समान कोई गम नहीं होता।
आप कोई लद्दाख से, कोई चेन्नई से, कोई रांची, हजारीबाग, धनबाद से, कोई अलग-अलग जगह से यहाँ पर आए और एक सप्ताह तक, आठ दिन तक हम लोग एक साथ रहे। इस भारत की उन्नति, प्रगति और अपने जीवन के निर्माण के लिए बहुत से लोगों के विचार आप लोगों ने सुने, श्रवण किए। लेकिन मेरी सोच और समझ यही है कि जब आप यहाँ से सोसाइटी में जाएं तो आपको सोसाइटी से एक अलग दिखना चाहिए कि हमने शिविर किया है और मेरे अंदर अब कोई गलत आदत नहीं रह गई है। जो सबसे बड़ी चीज़ अभी जनरल साहब ने कहा कि मनुष्य के अंदर तीन क्वालिटी होनी चाहिए, इंटेलिजेंस और दूसरा क्या बताया था? हाँ जी, इंटीग्रिटी तो सबसे लास्ट में है। अच्छा, आपको याद है। तो आप ये देखिए, ये क्वालिटी को अपने अंदर आप रखिए। लेकिन जो मेरी आज आपको सलाह है, वो सलाह ये है जो मैं पहले भी आपको दे चुका हूँ कि आप यहाँ से जाने के बाद अपने प्राचीन साहित्य का अध्ययन अवश्य करेंगे। ये नहीं कि हमें जो यूरोप के लोगों ने लिखा है और जो दुनिया के लोगों ने लिखा है, हमें उन सबको भी पढ़ना चाहिए। हमारे अंदर ऐसी भावना नहीं चाहिए कि ज्ञान किसी और का है। ये logical idea must be accepted no matter from where it comes. तर्क संगत विचार को स्वीकार करना आवश्यक है और ये महत्व नहीं है कि ये विचार आया कहाँ से। लेकिन उन सब बातों के साथ अपने भारतीय साहित्य का भी हमें अध्ययन करना चाहिए। और हमारे देश में एक महात्मा कबीर जी ने उपदेश दिया था कि साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं साधुन भूखा जाए। अर्थात हमारे ब्रेन में, हमारे माइंड में वो ग्रीड नहीं होनी चाहिए जिसके कारण हम करप्शन करने के लिए या गलत काम करने के लिए विवश हों।
तो वह नैतिक शिक्षा, मॉरल्टी आपको वेदों के माध्यम से, उपनिषदों के माध्यम से, गीता के माध्यम से या और भी प्राचीन भारतीय संत महात्मा के ज्ञान से आपकी भाषा में समझ अवश्य आएगी। तो पहली बात आप जाकर पालन करेंगे कि हम अपने प्राचीन साहित्य का अध्ययन अवश्य करेंगे। ये बात समझ में आई आपको? दूसरी बात, हम अपने संस्कृति का सम्मान करेंगे। जो भी हमारी संस्कृति सभ्यता है, हमें उस पर गर्व महसूस होना चाहिए। और इसका मतलब ये नहीं है कि हम दूसरी संस्कृति का अनादर करें। हमें सभी संस्कृति का रिस्पेक्ट करना है। सभी लोगों को अपनी विचार रखने की, अपनी समझ रखने की आज़ादी है, लेकिन हमें अपनी संस्कृति और सभ्यता को कभी छोड़ना नहीं चाहिए। हमारे देश के महान पुरुष महात्मा गांधी जी ने समझाया था कि जिस रूम में रहते हो सारी खिड़कियों को खुला रखो, सब तरफ से हवा आने दो, लेकिन आपका पैर जमीन पे रहना चाहिए, अपने पैर को जमीन से ऊपर मत उठाओ। अर्थात हमें अपने संस्कृति सभ्यता का सम्मान करना चाहिए। तो आप दूसरी कोशिश करिए कि हम अपने संस्कृति का सम्मान करेंगे। और तीसरी संकल्प आप अपने दिल में रखिए कि हम अपने राष्ट्र से अनुपम प्रेम करेंगे। और जब आप राष्ट्र से प्रेम करेंगे तो राष्ट्र के विकास के लिए, राष्ट्र की उन्नति के लिए हम अपना क्या योगदान दे सकते हैं। अभी जो हमारी सरकार स्कीम बनाती है, हमारे मॉडरेटर हमें सलाह देते हैं कि 2022 तक हम ये करेंगे, 2030 तक हम ये करेंगे। तो जो भी हमारे देश के लोग सोचते हैं, जैसे ISRO के लोग सोच रहे हैं कि 2030 तक हम स्पेस में इतना अच्छा काम करेंगे जो बहुत सी प्रगतिशीलता की तरफ देश जा सकता है, तो उसमें हमारी क्या योगदान होगी। उस जो सपने हमारे लीडरों ने देखा है, चाहे वो वैज्ञानिक लीडर हों, चाहे वो इकोनॉमिस्ट लीडर हों, चाहे वो पॉलिटिकल लीडर हों, चाहे वो एजुकेशनल लीडर हों, जो उन्होंने सपना हमारी देश की उन्नति के लिए देखा है, उसमें हम अपना क्या सहयोग दे सकते हैं, उसे हम कैसे लीड कर सकते हैं और क्या कंट्रीब्यूशन हम दे सकते हैं।
तो प्यारे बच्चों, जब आप राष्ट्र से प्रेम करोगे तो हमने कहा था रिस्पेक्ट ऑफ नेशनल प्रॉपर्टीज, आप राष्ट्रीय संपत्ति का सम्मान करेंगे, कभी बस नहीं जलाएंगे, कभी ट्रेन को नुकसान नहीं करेंगे। जो भी राष्ट्रीय संपत्ति है हमें उसका रिस्पेक्ट करना होगा और हमें करना चाहिए, क्योंकि वह हमारी प्रॉपर्टी है और हमारे लोगों के लिए वो उपयोगी है। आपके जीवन में चौथी बात आज संकल्प करना है कि हम अपने जीवन में कुछ न कुछ आदर्श प्रस्थापित करेंगे ताकि दूसरे के लिए हम एग्जाम्पल बन सकें। जब आप अपने अच्छे आदर्श प्रस्तुत करेंगे कि हम अपने देश का सर कभी झुकने नहीं देंगे, अपने देश के सम्मान को कभी झुकने नहीं देंगे, हम ऐसा कोई गलत काम नहीं करेंगे कि जिससे हमारे पेरेंट्स, हमारे टीचर और हमारे सोसाइटी के लोग को शर्मिंदा होना पड़े, ऐसा हम कोई काम नहीं करेंगे। इसके लिए अपने जीवन में आदर्श प्रस्थापित करने की आवश्यकता है। और जब वो आदर्श प्रस्थापित करेंगे कि आप ड्रग्स, नशा से दूर रहेंगे, आलस्य से दूर रहेंगे, पराक्रम पुरुषार्थ करेंगे और सुविधाओं से काफ़ी दूर चलने का प्रयास करेंगे, अपने कंफर्ट जोन को हटाकर स्ट्रगल करेंगे, तभी आपकी और राष्ट्र की उन्नति संभव होगी। और आपके जीवन की पांचवा व्रत होना चाहिए कि हम अन्याय और अत्याचार का विरोध अवश्य करेंगे। अत्याचार को सहन करना सबसे बड़ा अपराध है। हम उसे कभी सहन नहीं करेंगे, हम उसे दूर करने का प्रयास करेंगे। और जो भी हमारे जीवन की कमियां हैं, हमारे समाज में जो कमजोरियां हैं, अन्याय है, अभाव है, इसे हमें दूर करने का प्रयास करना होगा। तो हम अन्याय और अत्याचार का विरोध अवश्य करेंगे। आप लोग हमारे प्रति विश्वास करके यहाँ आए, अपने स्कूल की ट्यूशन की पढ़ाई छोड़कर भाग लिए। आपके माता-पिता ने हमारे प्रति विश्वास प्रकट किया, आपके टीचर ने योगदान दिया, इसलिए हम आपको, आपके माता-पिता को, आपके शिक्षक को प्रणाम करते हैं और उनके प्रति आभार व्यक्त करते हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ से जाकर के जब आप कुछ सोसाइटी में अच्छा काम करेंगे तो हमारे दिल में बहुत खुशी होगी और जितनी खुशी मुझे होगी शायद पृथ्वी पर किसी को वो खुशी नहीं मिलेगी अगर आप अपने जीवन में एक भी अच्छा काम जाकर समाज में करेंगे।
आप सब लोग यहाँ आए, आपको हर प्रकार की असुविधा भी हुई होगी, क्योंकि घर जैसी सुविधा तो यहाँ मिल नहीं सकती है। जो भी यहाँ कमी और कमजोरी हो उसकी जिम्मेदारी हमारी है और वो हमारी कमी है। और जो भी कुछ यहाँ की अच्छाई है और जो भी आपको अच्छा लगा है वो सब की श्रेय यहाँ के सहयोगियों का है और यहाँ के लोगों का है। प्यारे बच्चों, हम डे टू डे प्रयास करेंगे कि सुविधा को हम और आगे बढ़ाएं और आगे चलें। आपसे मिलने के लिए, आपकी सहयोग करने के लिए हम बड़े आभारी हैं Indian Army का, जिन्होंने अपने सारे वेपन्स, तोप यहाँ लाकर एग्जीबिशन लगाए आपको दिखाने के लिए। इनके कर्नल रैंक के ऑफिसर को यहाँ ड्यूटी दिया। कर्नल अरोरा यहाँ पर हैं। कर्नल अरोरा साहब प्लीज़ कम। वो आर्मी ने अपने कर्नल रैंक के ऑफिसर को यहाँ रखा। इनके और ऑफिसर यहाँ आए बात करने के लिए। हम Indian Army के बड़े आभारी हैं। इसके साथ Indian Navy के इनके ऑफिसर्स, आपने देखा किस तरह से उन्होंने ड्रिल किया। आप लोगों ने देखा ना कैसे वो डिसिप्लिन में कैसे स्टेट रहते थे। उन्होंने ड्रिल किया, एग्जीबिशन लगाया, बैंड डिस्प्ले किया। हम Indian Navy का हार्दिक आभार प्रकट करते हैं। इसके साथ Indian Air Force, जो आप लोगों ने देखा यहाँ पर प्लेन उड़ाकर दिखाया, आपको देखा था आप लोगों ने, वो प्लेन उड़ा करके दिखाया कैसे आपने काम किया। इसके साथ हमारे सीआरपीएफ के लोग, हमारी डेढ़ सौ बहनें यहाँ पर हैं जो आपकी सुरक्षा और व्यवस्था के लिए रात दिन प्रयास कर रही हैं, आपको मोटिवेट कर रही हैं। और इनके ऑफिसर्स यहाँ पर हैं और इनके तो बहुत अच्छे ऑफिसर्स मेघराज जी छुट्टी लेकर के यहाँ पर आए। इनके कई लोग यहाँ ऑफिसर यहाँ पर रहे, इसलिए हम सीआरपीएफ का तहे दिल से आभार प्रकट करते हैं। इसके साथ हमारी CISF फोर्स, इनके डिप्टी कमांडेंट और इनके कमांडर साहब यहाँ पर थे। शर्मा जी आप खड़े होंगे। ये देखिए, इनके एक अफसर को यहाँ रखा। सारे लोगों ने इन्होंने आपको कई डेमो दिखाया और साथ में ये अपनी मैडम को भी लेकर के आए। मैं जनरल साहब से अनुरोध करूंगा कि साल और साफा पहनाकर मैडम का भी सम्मान करेंगे। और यहाँ पर आए और अपनी फैमिली के साथ यहाँ पर आए। सारे CISF के लोग यहाँ बच्चों की सुरक्षा व्यवस्था और उनमें वो देशभक्ति पैदा करने के लिए वो प्रयास किया और इसलिए हम CISF के लिए सब लोग आभार प्रकट करते हैं।
इसके साथ हमारे इंडियन कोस्ट गार्ड के लोग, हमारे डीआईजी साहब तीन बार यहाँ पर आ चुके और इनका यहाँ पर एग्जीबिशन भी लगा है। इनके डीजी हमारे अच्छे दोस्त हैं, उनको भी यहाँ आना था, लेकिन कुछ अभी पार्लियामेंट चलने के कारण वो मुश्किल हो जाती है दिल्ली छोड़ना लोगों को, वो नहीं आ पाए। लेकिन डीआईजी साहब हमेशा ख्याल रखते हैं और हमारी हर सहयोग के लिए तैयार रहते हैं। इन्होंने कहा जिन बच्चों को जहाज़ देखनी है, समुद्र देखना है, जैसे लद्दाख के बच्चे कभी समुद्र नहीं देख पाएंगे। लद्दाख से जो बच्चे आए हैं वो पहली बार ज़िंदगी में ट्रेन में बैठे हैं, वो कभी उन्होंने ट्रेन वहाँ देखा ही नहीं है। पहली बार वो अपनी ज़िंदगी में समुद्र देखेंगे। तो ऐसे ऐसे बच्चे वहाँ से आए हैं, वो लोग को व्यवस्था मिलेगी। हम बहुत आभारी हैं इंडियन कोस्ट गार्ड का और अपने डीआईजी साहब का। हम बहुत बड़े आभारी हैं रेपिटेशन आर्म फोर्स के आरएफ के लोगों का, कि जिन्होंने इनके अगर सिक्योरिटी व्यवस्था नहीं संभालें और उसके बाद देखिए लोग आते हैं यहाँ पर आपकी सेवा करने के लिए, लेकिन इन्होंने आकर के देखा कि स्वामी जी का यहाँ कोई मंदिर नहीं है, कोई दान पेटी नहीं है, कहीं सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, कोई लाल पीले कपड़े पहन करके आपको चेला चेली बनाने का धंधा नहीं है। इन्होंने कहा कि देश के लिए हमारा क्या कंट्रीब्यूशन है, तो सारे आरएफ के जवान अपनी तरफ से फंड करके, रात को मुझे बड़ा सरप्राइज हुआ, वो मेरे पास आए, बोले साहब ये जो हमने ड्यूटी सहयोग किया तो किया, और एक लाख तीस हज़ार रुपये हम जवानों की तरफ से इस यज्ञ में हम आहुति देते हैं। तो हम इनके बहुत बड़े आभारी हैं और हम इनके हृदय से आभार प्रकट करते हैं। सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन इस शिविर और कैंप के लिए एनडीआरएफ का है, और मैं कहते हुए गर्व भी महसूस करता हूं कि अगर एनडीआरएफ का सहयोग न हो तो कैंप लगना ही असंभव है, क्योंकि हर चीज़ का लॉजिस्टिक सपोर्ट और मैन पावर का सपोर्ट करीब सवा दो सौ ढाई सौ एनडीआरएफ के लोग यहाँ पर हैं, और वो लोग यहाँ मिलकर के सारे टेंट उनके हैं। अगर वो टेंट हम किराए पर लगाते तो हमको 20 लाख रुपए टेंट का किराया देना पड़ता। ये लोग यहाँ अपने टेंट लॉजिस्टिक सपोर्ट के साथ, अपने जवानों के साथ यहाँ पर आए हैं और इन, इनका सहयोग है। और ये तीन दिन कैंप से पहले आ जाए आ गए और दो तीन दिन सबसे लास्ट में बाद में जाएंगे। एक बार एनडीआरएफ के लिए आप सब लोग ताली बजाकर जोरदार इनका आभार प्रकट करेंगे। और इनके अफसर टू आई सी सेकंड कमांड और एंड
एक लाख दस हजार एक सौ हम भी दे रहे हैं।
अरे सर आप ऐसा ऐसा नहीं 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 सर ऐसा।
नहीं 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 नहीं, नहीं हमारा काम कर दिया, हमारा हो गया।
अरे अभी ये कह रहे हैं कि इस शिविर के लिए एक लाख दस हजार रुपये एनडीआरएफ सहयोग भी कर रही है, तो अपने तरफ से देने के बाद और इनका व्यवस्था भी है। हम बड़े आभारी हैं कि आप सब लोग ये भावना को समझ रहे हैं। कल हमने सारा हिसाब किताब आज सुबह से लगा रहे थे कि शिविर में क्या खर्च, चूँकि अब क्या है कि जो लोग पैसा देते हैं, मदद करते हैं, जहाँ जाति का बेस हो, कास्टिज्म हो, जहाँ पर मंदिर हो, जहाँ पर चमत्कार हो, या जो कोई भगवान के नाम पर कथा और संप्रदाय हो, या तो पावर हो, यहाँ कुछ नहीं है। हर साल इस शिविर में नुकसान ही नुकसान होता है। साल भर मैं भीख माँगता हूँ, लोगों को बताता हूँ और इकट्ठा करता हूँ, तो ये जाके काम हो पाता है। प्यारे बच्चों, ये जो आप देख रहे हैं ऐसे नहीं हो जाता। मेरे पास न कोई पीए है, न कोई पीआरओ है, न कोई असिस्टेंट है। India के 29 स्टेट हैं। अगर एक स्टेट में मैं 4 दिन लगाऊं तो 4 महीने मेरे को आमंत्रण देने में लग जाते हैं और फिर 4 महीने आभार मानने में लग जाते हैं। इसी बीच में मैं army, paramilitary forces, school, college में लेक्चर भी देता रहता हूँ, लोगों का संपर्क करता हूँ। रात का रात, दिन का दिन हम नहीं देखते हैं। जैसे हमने पहले आपको बताया, कभी-कभी प्लेन की टिकट की मुश्किल होती है, टैक्सी के भाड़े की मुश्किल होती है, रहने के लिए एकोमोडेशन तो पूरे India में हमको सीआरपीएफ में और आर्मी में हो जाते हैं, होटल का खर्चा नहीं होता है, किसी के पास रह जाते हैं, लेकिन कहीं न कहीं टैक्सी का किराया और भी सब मुश्किल हो जाती है। क्योंकि मेरे पास कोई बैंक बैलेंस नहीं है और न ही मेरे पास कोई सोर्स है इनकम का, और न मैं कोई लेक्चर प्रवचन का फीस लेता हूँ। लेक्चर प्रवचन का फीस लेना मेरे लिए गौ मांस खाने के बराबर है, मैंने आपको बता चुका हूँ पहले से। ऐसा भी मैं काम नहीं करता हूँ। तो कितना संघर्ष का ये जीवन चलाना पड़ता है, आप सोच नहीं पाते, सोच नहीं सकेंगे। तो ऐसे कठिन परिश्रम करने से ये फिर ये सफलता मिल पाती है। और फिर 36 लोग पास जाके हाथ जोड़ना पड़ता है, आप ये मदद करिए, आप वो मदद कर दीजिए, आप ये इनको बुला दीजिए, आप ऐसा कर दीजिए, और हर आदमी आते, लेकिन थोड़ा सा उनके को ईगो को हर्ट हो जाता है। तो आज हर आदमी अपने आप को भगवान समझता है। उन्होंने अगर कोई एडवाइस दिया, उनकी बात आपने नहीं मानी, ठीक नहीं है, तो सोचते हैं मुंह फुलाकर बैठ जाते हैं। सबको खुश करना भगवान का भी काम नहीं है। आप खुश करने की कोशिश तो करते हैं, लेकिन सभी को खुश करना बड़ा मुश्किल काम होता है।
तो इसलिए इतने संकट और मुसीबत से चलकर आप लोगों का संपर्क करना, विश्वास पैदा करना, तो आप समझ सकते हैं कि कितना हार्ड वर्क हम यहाँ करते हैं और कितने मुसीबत और मुश्किल से आप लोगों के लिए सब काम कर पाते हैं। आप ये जो भी काम है बहुत कठिन काम है। यहाँ जो भी लोग आते हैं डोनेशन देंगे तो सोचे कैलकुलेट करते हैं हमको फ़ायदा क्या होगा, और यहाँ फ़ायदा किसी को होने वाला कुछ है नहीं, क्योंकि मैं किसी की लीगल तरीके से न सिफारिश कर सकता हूँ और नहीं कोई ऐसा काम होता है। तो इसलिए बहुत संघर्ष करते हैं, लेकिन ईश्वर पर विश्वास कर रखते हैं और आप लोगों में आस्था करते हैं। लोग मंदिर बनाते हैं ईंट पत्थर के, उसमें दर्शन करने जाते हैं, उनको भगवान मिलते या नहीं मिलते हैं वो जाने, उनका काम जाने। लेकिन जो मेरी समझ है, आपको परमात्मा ने बनाए हैं, आप हमारे लिए मंदिर हैं और आप हमारे लिए भगवान हैं। हम आपकी ही पूजा करते हैं और आपकी ही उपासना करते हैं और आपकी उन्नति और कल्याण के लिए अथक रात दिन परिश्रम करते रहेंगे। ये हम आपको प्रॉमिस देते हैं और वादा करते हैं। अंत में हम सभी लोगों का, जितने भी लोगों ने सपोर्ट किया है, जो भी यहाँ वर्कर हैं, जो भी हमारे गांव के लोग और जो भी हमारे वर्कर हैं, टीचर हैं, सभी का जो सहयोग है, उस सहयोग के लिए सभी के प्रति आभार प्रकट करते हुए राष्ट्रगान के लिए आपको आमंत्रित करते हैं। उत्तिष्ठ, विश्राम, सावधान, राष्ट्रगान। भारत माता की जय। हिंद।